आज wwe ने रॉ के टाइम पे ड्राफ्ट का ये वाला जो लोगो दिखाया, और जो मैं आपसे बात नहीं कर रहा था कि एनएक्सटी की भी हैवी इन्वॉल्वमेंट होने वाली है इस ड्राफ्ट में, इस लोगो से बिल्कुल क्लियर ही हो गया। वो wwe का वो जो शूश क्या बोलेंगे इसे, वुश वाला जो भी साइन है ये, इसको wwe ने कर रखा है पीले वाले कलर से, गोल्डन कलर से इसे बोलना चाहिए। एनएक्सटी वाला थोड़ा सा ट्रिगर हो जाते हैं कि अरे पीला कलर कैसे बोल दिया। तो यहाँ ऐसा कुछ हो सकता है, ये ये सबसे एक्सट्रीम हो जाएगा कि कोई बहुत बड़ा बंदा wwe ने एनएक्सटी में भेज दिया, और इतना बड़ा बंदा कि उसकी वजह से उसके सारे फैंस को एनएक्सटी देखनी ही पड़ेगी अब, क्योंकि वो बंदा वहीं पर अपीयर होगा। अगर wwe इतना बोल्ड मूव करती है तो कह सकते हैं जो wwe डेवलपमेंटल ब्रांड की तरह देखती है एनएक्सटी को अब तक। वैसे तो वो कह रहे हैं कि हमने तीन चार पहले से छोड़ दिया, लेकिन अभी भी थोड़ा थोड़ा लगता है, तो इससे ये पूरा चेंज हो जाएगा। तो देखते हैं ड्राफ्ट में अब क्या करेगी wwe NXT के साथ।
Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
Welcome है गाइस आपका Voice Of Wrestling के एक और नए एपिसोड में। और अब जो मैं आपको बात बताने वाला हूं वो wwe की हिस्ट्री का अब तक का सबसे बड़ा मैच बन सकता है अगर ये चीज हो रही है तो। कुछ नहीं बता रहा, सबसे पहले तो आपको ट्वीट ही दिखा देता हूं रॉक का। ये उन्होंने जॉन सीना के साथ जो उनका मूवमेंट हुआ था रेसलमेनिया में उसकी फोटोज शेयर की हुई है, और यहाँ पे लिखा हुआ है the Rock can always see you boy, जो जॉन सीना का आपको पता है you can not see me वाला है, तो उसके रेफरेंस में उन्होंने बोला, और साथ में वो लिखते हैं फाइनल बॉस। अब एक बार को इमेजिन करो रॉक जिनको ऑलमोस्ट पूरी दुनिया जानती है, या अगर किसी को रॉक की शक्ल दिखा दोगे तो कोई ऐसा नहीं कह सकता कि यार मतलब बूढ़े बूढ़े दादाजी भी देखेंगे हाँ यार ये बंदा देखा तो है कभी किसी फोटो में, कभी पोस्टर में, कभी जिम में, कहीं ना कहीं रॉक तो दिख जाएगा। जॉन सीना wwe का दूसरा नाम ही रहता है, आपको पता है जितनी ज्यादा उन्होंने wwe को ग्लोबली पॉपुलर किया। तो ये दो बड़े नाम अगर एक साथ wwe ने रेसलमेनिया में बुक कर दिए तो इससे बड़ा मैच तो मैं नहीं कह सकता wwe में कुछ हो सकता है बिजनेस बनाने के हिसाब से। इवन दोनों की जो कैपेबिलिटी है रिंग में करने की, तो एक परफेक्ट बैलेंस के हिसाब से हो सकता है, लेकिन ज्यादा आसमान में उड़ने की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि ये मैच हो रहा है। डेफिनेटली अगर एक लंबा रन रॉक दे सकते हैं wwe को, जो कि उनको देख के लग रहा है कि वो अब दे सकते हैं, क्योंकि बस हॉलीवुड का शेड्यूल है, बाकी जितना अपने आप को शेप में लेके आते हैं मैच हो सकता है, बहुत ज्यादा इसकी पॉसिबिलिटी है अगर ये बिजनेस ड्रिवन डिसीजन लेते हैं तो। इवन रेसलमेनिया 41 में अभी तक रोमन रेंस के साथ रॉक का मैच हो सकता है, कोडी की भी बातें चल रही थी अब तक उस लिस्ट में, थोड़ा थोड़ा नाम अब जॉन सीना वाले मैच को भी कर सकते हो। मैं वैसे सही बताऊं तो मुझे ऐसा लग नहीं रहा कि ये होगा, लेकिन अचानक से भाई रॉक का दिमाग सटक जाता है ना, और जॉन सीना को तो फिर वो ले आएंगे, चल भाई आ जा, कितने पैसे चाहिए, हॉलीवुड में कितने बन रहे हैं, क्योंकि इतने ज्यादा पैसे भी wwe कमा रही है, तो ऐसा तो नहीं है कि हॉलीवुड के लेवल को टच कर देंगे, लेकिन उससे कम भी नहीं। और दोनों का पैशन wwe के लिए, दोनों खुद बोल चुके हैं कि हॉलीवुड में कितना ही काम कर लें। अब मैं इस मैच को बिल्ड नहीं कर रहा, लेकिन पर्सनली मुझे ऐसा इसके बारे में लगता है। तो आप बताओ आप क्या सोचते हो, अगर ये मैच हो गया ना रेसलमेनिया जैसे स्टेज पर, वहीं पे इसको ऑब्वियसली करेंगे, तो पता नहीं कितने सारे लोग wwe से इंट्रोड्यूस हो जाएंगे, और wwe के लिए बिजनेस से बिजनेस के हिसाब से इससे बड़ा मैच मुझे तो इस पॉइंट में नहीं लग रहा। क्या मैंने ज्यादा दिमाग भी नहीं लगा वैसे सोचने के, लेकिन सोचने की भी जरूरत नहीं है। आप बताओ आपको क्या लगता है इससे कोई बड़ा मैच और हो सकता है, और अगर ये मैच होता है थ्राइस इन अ लाइफ टाइम, तो आप क्या कहोगे इसके ऊपर? कोई एक्नॉलेज करे या ना करे रोमन रेंस को चैंपियनशिप, भले ही रोमन रेंस हार गए हैं, एक बंदा अरे आपसे ही बड़ा वाला है वो जो है वाइज मैन रोमन रेंस का, वो लगातार इंस्टाग्राम पे भाई स्टोरीज ही डाल रहे हैं। आप ये स्टोरी देखो जो अब तो हट चुकी है वैसे, I will forever acknowledge you my tribal chief, I will forever acknowledge you my tribal chief, I will forever acknowledge you my tribal chief, और बीटीएस करके रेसलमेनिया का डाला। एक थोड़ी सी मदद कर दो भाई मेरी, यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि 38% लोग हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया लेकिन वो वीडियोस देखते हैं, तो भाई ऐसा क्यों कर रहे हो यार, नीचे देखो आपने सब्सक्राइब बटन हिट किया है फिर नहीं, सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर देना ताकि इस चैनल पर जो भी चीजें आए वो आपके साथ शेयर होती रहे। wwe के बारे में मस्त मस्त बातें होती रहती है, आपको पता है यहाँ पे, तो बस सब्सक्राइब कर लेना। और अभी थोड़ी देर पहले एक और स्टोरी डाली उन्होंने कुछ घंटे पहले, जहां पर फिर से वो एक्नॉलेज ही कर रहे हैं रोमन रेंस को। तो किसी की भी यादों से रोमन रेंस निकल जाए, सबसे बड़े फैन और सबसे बड़े ना उनके क्या कहते हैं, क्या बोलते हैं उसे, डिवोटी, वो हैं रोमन रे, रोमन रेंस के पॉल हेमन। तो ये अच्छा लगा देख के, इससे ये भी क्लियर है कि जब रोमन रेंस वापस आ रहे हैं तो पॉल हेमन का साथ उनके पास से नहीं छूटने वाला, भले ही वो चैंपियनशिप के साथ हो या फिर ना हो। ड्रू मैकिंटायर के बारे में यार दिमाग खराब कर देने वाली चीज आई है, और दिमाग खराब कर देने वाली चीज इसलिए क्योंकि आपको पता ही है अगर आप चैनल पे पिछले कुछ टाइम से हो, और ज़्यादातर ऑडियंस भाई बहुत सालों से ही है वैसे तो, जो नई ऑडियंस आई है अगर रेसलमेनिया के बाद, तो कुछ ड्रू मैकिंटायर के कॉन्ट्रैक्ट को लेके पंगे चल रहे थे, और अभी ये पता चला है कि उनका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो अभी 5 से 6 हफ्ते ही और टिकेगा, उसके बाद उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो जाएगा। पहले ये सुनने में आया था कि रेसलमेनिया तक साइन करना पड़ेगा उसके बाद, लेकिन I think कुछ टाइम ऑफ जो ड्रू ने लिया था, पता नहीं कहाँ कहाँ पे लिया था उन्होंने, या कितना लंबे टाइम से कॉन्ट्रैक्ट चल रहा था, तो उसकी वजह से थोड़ा सा उसको एक्सटेंड कर दिया है। लेकिन मुझे कहीं से भी नहीं लगता कि ड्रू मैकिंटायर कॉन्ट्रैक्ट को साइन नहीं करेंगे, रीसाइन वो 100% करने वाले हैं। ये सिर्फ इंटरनेट के रूमर्स हैं जो ड्रू मैकिंटायर को थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क में डालने की साइन करेंगे या फिर नहीं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला, हो जाएगा उनका कॉन्ट्रैक्ट साइन। बस I think इसके बारे में इससे आगे मैं बात नहीं करूंगा, जब कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा तभी बताऊंगा। इवन मैंने एक बार बता भी दिया था, लेकिन वो फॉल्स चीजें थी I think, जितना मुझे याद आ रहा है। आज रिया रिप्ली की जो चैंपियनशिप है वैकेट हो चुकी है, सुबह रॉ वाली वीडियो मैंने आपको बताया था, और बहुत सारे लोग कह रहे हैं भाई वो प्रेग्नेंट है, ऐसा कुछ नहीं है भाई, एक्चुअल में उनको इंजरी वाली ही सिचुएशन है और उनकी जो रिकवरी की टाइमलाइन है वो ऑलमोस्ट 3-4 महीने के आसपास है, तो इतना ब्रेक जो है रिया रिप्ली का हो जाएगा पूरी इन रिंग शेप में आने के लिए। बट एक बात मुझे समझ में नहीं आई कि wwe ऐसा कह रही है कि a new women's world champion will be crowned, तो इसका मतलब क्या है? ये ये यही तो कहना चाह रहे हैं ना कि कुछ मतलब ऐसा थोड़ी होगा कि चैंपियनशिप दे देंगे, लो भाई तुम आज से नए चैंपियन, क्योंकि ये जिस तरीके से उसको फ्रेज कर रहे हैं मुझे तो ऐसा समझ में आ रहा है। आपको इसके बारे में है थोड़ी सी क्लैरिटी तो बताना, मैं तो यही एज्यूम कर रहा हूँ कि कोई टूर्नामेंट होगा या फिर कोई है ना मल्टी ऐसे मैचेस होंगे टूर्नामेंट जैसे, और उसके बाद जाएंगे एंड तक, फिर होगा कुछ ऐसा करके मैच जैसे wwe करती है यूजुअली जब चैंपियनशिप वैकेट हो जाती है तो। लेकिन एक क्राउन होगा ना, इससे तो ऐसा लग रहा है कि हाँ भैया लो पकड़ के दे दी। देखते हैं नेक्स्ट रॉ में wwe क्या कर रही है रिया रिप्ली की चैंपियनशिप का। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं, और आज मैंने वैसे सुबह रॉ वाली वीडियो में भी आपको बताया था कि, बता दिया था कि एफ यू गेबल के चैनल लग रहे थे, उनकी अपनी फ्रेंच भाषा में भी कनाडा में थी, वहां पे भी गालियों वाले चैंट लग रहे थे, एसोल वाले चैंट लग रहे थे, और एक हफ्ते के अंदर चैट गेबल जिसको इतनी ज्यादा बेफेस वाली ट्रीटमेंट टाइप से मिल रही थी फैंस की तरफ से, सैमी ज़ेन के ऊपर अटैक करने से वो कुछ ऐसा हो गया। और ये रॉ जब ऑफ एयर भी चली गई थी तो उसके बाद भी वो मारने में ही लगे हैं। ये ये अगर आप इस फोटो में देखोगे यहाँ पे तो चैट गेबल तो भाई नेक्स्ट लेवल पे पहुंच चुके हैं इससे। और अगर बेफेस की तरह किस सुपरस्टार के लिए काम नहीं होता तो सबसे बढ़िया उसका हील टर्न कर दो। अब मुझे लगता भी है भाई एट the and जाके हील टर्न हुआ है तो चैट गेबल के पास वो जो चैंपियनशिप है वो आएगी और अपनी डॉटर के चेहरे पर वो एक स्माइल ला सकते हैं, लेकिन किसकी कॉस्ट पर? सैमी ज़ेन के चेहरे पर स्माइल हटा के। आज wwe ने अंकल हाउडी का ये ब्रे वायट वाली स्टोरी लाइन का भी एक बहुत बड़ा टीज ड्रॉप किया। न्यू डे की एंट्रेंस के टाइम पे ये हुआ था। ये क्यूआर कोड है, इस क्यूआर कोड से जाते हैं तो फिर ये वाली फोटो है, और इस वाली फोटो को भी मिला के देखते हैं तो फिर एक वेबसाइट का लिंक है, और उस वेबसाइट के लिंक पर जब जाते हैं तो वहां पे उस वीडियो के अंदर कुछ ऐसा चल रहा है कि things will be better, trust me, ऐसा ऐसा करके भाई सब कुछ ही आ रहा है। यहाँ पे एक बाज है, ये बड़ा कंफ्यूजिंग है, लेकिन जो भी है एट the end इसका सारा इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, वो दिमाग और चीज़ों के लिए सेव कर लेते हैं। बट ये अंकल हाउडी की स्टोरी लाइन से रिलेटेड है। एरिक रोवन के बारे में मैंने आपको बता दिया, बोर्ड एलएसएस में ऑलरेडी कनेक्टेड है, तो बस अब कुछ टाइम की बात है। और ये चीज़ मैट हार्डी ने पोस्ट करी है अपने ट्विटर पे, तो शायद उनका भी कुछ रोल हो सकता है इस वाली स्टोरी लाइन में। पहले से आपको बता रहा हूँ ताकि आप सारी चीज़ों से जो है अपडेटेड रहो। नेक्स्ट बात करते हैं Logan Paul के बारे में। तो Logan Paul के बारे में जो है खुशखबरी है कि अपनी पार्टनर के साथ जो है, मतलब उनकी पार्टनर जो है वो प्रेग्नेंट हैं और अब एक बच्चा वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ऑलरेडी उन्होंने काफी सारी फोटोज डालने भी शुरू कर दी कि प्राइम की बॉटल पकड़ के कि अरे बच्चे को कैसे कैरी करते हो उसको मैं अभी से सीख रहा हूँ। तो Logan Paul भी फादर बन जाएंगे यार। मतलब Logan Paul को देख के मुझे तो उनकी पर्सनैलिटी ऐसी लगती है अरे ये भी है, मतलब ये भी पापा बन जाएंगे कुछ टाइम में, क्योंकि बहुत आपको पता है उनका wwe का जो कैरेक्टर है वो उनका रियल में भी कैरेक्टर क्योंकि वैसा ही है। अगर आप उनको उनकी पर्सनल लाइफ भी फॉलो करते होगे तो काफी अजीब सा लगेगा, लेकिन हाँ Logan Paul को स्टेबिलिटी बहुत अच्छी तरीके से आ रही है wwe में ज्वाइन करने के बाद। उनकी सक्सेस को देख के मुझे तो अच्छा लगता है भाई, भले ही कॉन्ट्रोवर्शियल है लेकिन ठीक है भाई, अपने लाइफ में तो बहुत अच्छा कर रहे हैं। Undertaker ने उस बात को कंफर्म करके ही बता दिया जो कुछ टाइम पहले मैं आपको बताया नहीं था कि स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन कोई फाइनेंशियल अग्रीमेंट पे नहीं पहुंच पाए पहुंच पाए थे wwe के साथ, इस वजह से वो रेसलमेनिया में अपीयरेंस नहीं कर पाए थे। तो Undertaker ने खुद ये बोला कि मुझे तो कुछ पता भी नहीं था, बस रेसलमेनिया से कुछ टाइम पहले मुझे कॉल आता है, पहले टेक्स्ट आया, उसके बाद मेरे को पता चला कि अच्छा मैं ऐसा कुछ करने वाला हूँ, फिर उन्होंने मेरे सामने आइडिया पिच किया एंड then eventually WrestleMania में जाके Undertaker ने चोक स्लैम किया था। तो पहले से कोई भी उनको वो नहीं, इन्फॉर्मेशन नहीं मिली थी इसके बारे में, इसीलिए हमने वो रॉक और कोडी रोड्स का जो सेगमेंट देखा था उसके अंदर रॉक के पीछे वो जो ट्रक था उसमें जॉन सीना और स्टोन कोल्ड दोनों थे, तो वो पहले से ही प्लान में था, लेकिन स्टोन कोल्ड ने ऐसा कर दिया। अब किसने किया क्या क्या मुझे तो नहीं पता, लेकिन ये बहुत वियर्ड है कि पैसों की वजह से मतलब ये मोमेंट wwe नहीं क्रिएट कर पाई। बट मैं सही बताऊं मुझे तो इसमें कोई इतनी कोई खास प्रॉब्लम भी नहीं है कि ठीक है भाई Undertaker का चोक स्लैम मारना भी रॉक को वो भी अच्छी वाली वाइब देता है, इवन उससे भी wwe का बहुत फायदा हुआ है। आज की next final story Roman Reigns के बारे में है। तो क्या ऑलरेडी रोमन रेंस का बेबीफेस टर्न हो चुका है बिना अपना रिटर्न अभी किए? तो इसके बारे में मार्क हेनरी ने कुछ कमेंट किया और काफी अच्छी चीजें उन्होंने नोटिस की कि कैसे wwe ऑलरेडी ओवर करना शुरू कर चुकी है रोमन रेंस को फैंस के बीच में, जबकि वैसे वो ऑलरेडी ओवर है, लेकिन एज बेबी फेस जैसे पॉल सॉरी पॉल लेवेक यानी Triple H ने भी बात बोली थी कि कैसे ग्रेटेस्ट जो wwe का रेन है उसको एंड किया कोडी ने, कोडी खुद इसको ओवर कर रहे हैं बम के शोज पर जाके, जैसे डेमन प्रीस्ट ने भी बोला था। तो ऑलरेडी ये चीजें wwe इस तरीके से सेटअप कर रही है कि जब रोमन रेंस आए तो बहुत ईजी हो wwe के लिए वो चीज करना, और एक फुल ब्लोन बेबी फेस वाला रोमन रेंस का रन होगा। बेबी फेस वाले रन का मतलब ये नहीं कि वही वही बिग डॉग वाला आ जाएगा, ये बेबी फेस वाला रन उनका थोड़ा सा डिफरेंट होगा, जहां पर वो तो अपने ईगो एटीट्यूड वैसे ही रहेंगे लेकिन बस क्राउड उनको पसंद करेगा, और जो उनकी हील वाली टैक्टिक है शायद उसका असर आपको कम देखने को मिले। ये उन सारे लोगों को बहुत ज्यादा खुश कर देगा जिन्होंने फर्स्ट टाइम रोमन रेंस को पसंद किया था, क्योंकि रोमन रेंस को wwe ने बहुत ऐसा बलशाली दिखाया था कि सारे लोग आ जाएं तब भी वो कर देंगे, तो शायद उसका कुछ ग्लिम्प्स सबको रोमन रेंस के रेन में मिल सकता है। अभी चेक करो पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है फिर नहीं, क्योंकि wwe से जुड़ी बहुत सारी मस्त मस्त बातें होती रहती है, अपने रिएक्शन में शेयर करता रहता हूँ। ये वीडियो अच्छी लगी भाई तो लाइक भी जरूर कर देना, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।